अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे हो। आज की इस वीडियो में मैं agarwood का ऐसा कुछ वीडियो क्लिप दिखाऊंगा और कुछ मैं समझाने का कोशिश करूंगा। तो आज की वीडियो आप लोग पूरा एंड तक बने रहो क्योंकि आप लोगों को ही फ़ायदा होने वाला है। सबसे पहले मैं जो पौधा है, पौधे के बारे में आप लोगों को बता दूँ। agarwood का पौधा जैसे आप लोगों को पता है, छोटा से लेके बड़ा सा पौधा हमारे पास रहता है। और इस साल सबसे बड़ा महाराष्ट्र में agarwood का प्लांटेशन होने वाला है। जो सिटी आप लोग देख रहे हो, इसी सिटी में पौधा लगेगा। कहाँ पर लगेगा ये एंड में आप लोगों को पता चल जाएगा। और दोस्तों, आप लोगों को अगर एकदम बड़ा पौधा चाहिए, यानी पाँच सात फीट आठ फीट का पौधा, तो वो भी हम लोग आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि एक से बढ़कर एक पौधा हमारे पास है, छोटा से लेके बड़ा सा। क्योंकि लोग हमें पहले जो पौधा बनाने से, मतलब जब हम लोग उसको रेडी जर्मिनेशन करते हैं सीड से, उससे लगभग चार पाँच महीना पहले लाख दो लाख का ऑर्डर दे के रखते और उस टाइम पैसा भी डाल के रखते कि हमारे लिए आप पौधा बनाओ, तो हम कस्टमर के लिए पौधा बनाते भी है। और दोस्तों, मैं आप लोगों को agarwood के बारे में कुछ बता दूं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को मार्केट के बारे में भी थोड़ा बताऊंगा, थोड़ा थोड़ा हल्का इन्फॉर्मेशन दूंगा, क्योंकि मुझे पता है आजकल की भाग दौड़ के ज़माने में दो चार पाँच मिनट दस मिनट का वीडियो देखने का टाइम नहीं रहता है। तो दोस्तों, अभी आप लोग जो देख रख देख सकते हो, ये जो पौधा है ये हमारा लोडिंग हो रहा है और ये आता है मार्केट। और मार्केट आप लोग देखो, इस मार्केट में अलग अलग लकड़ी है। ये जो नॉर्मल लकड़ी है, ये वाला नॉर्मल लकड़ी है, उसके साथ ब्लैक लकड़ी भी आता है, जो एकदम ब्लैक वुड है, वो वाला जो सबसे ज़्यादा महंगा बिकता है। प्लस पाउडर भी आता है, जिस भाई को पाउडर चाहिए पाउडर भी हम लोग आप लोगों को दे सकते हैं, क्योंकि हम लोग खुद पाउडर बनाते। और ये जो अभी मार्केट जो आप लोग देख रहे हो, इस मार्केट में कम से कम दोस्तों तीन सौ, लगभग ढाई सौ से तीन सौ लोगों का व्यापार चलता है, यानी ढाई सौ से तीन सौ दुकानें रोज़ाना लगते हैं। और यहाँ पे बायर भी आते, सेलर भी आते, अलग-अलग जगह का बायर आते, मिडिल ईस्ट का भी आते हैं, गल्फ कंट्री का। और वहाँ के बायर आके यहाँ से ऊद खरीदते भी है, प्लस लोकल बायर यहाँ से बाय करते हैं और बाहर बेचते भी है। और जो प्लांट है, आप लोग प्लांट भी देख सकते हो, अब हम लोग ट्रक में भी लोड करके देते हैं जिसको बड़ा क्वांटिटी चाहिए। तो इस वीडियो में कब क्या मिलेगा देखने को आप लोगों को मुझे भी पता नहीं, क्योंकि मैंने ऐसे कुछ वीडियो क्लिप डाला और उसके ऊपर बोलते जा रहा हूँ, ना कोई स्क्रिप्ट है ना कुछ ये है। तो दोस्तों, मैं अभी आप लोगों को agarwood का एक इन्फॉर्मेशन दे दूँ खास। आप लोग लगाओ पौधा लगाओ, अच्छा क्वालिटी का पौधा लगाओ, दस बारह साल में आप लोगों को प्रॉफिट मिलेगा। जो sandalwood, white sandalwood, red sandalwood और महोगनी आपको जो प्रॉफिट देता है, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आप लोगों को मिलने वाला है। इतना तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है। उससे आप लोगों को ज़्यादा नहीं तो तीन चार डबल तो प्राइस ज़्यादा ही मिलेगा।
और इसका हार्वेस्टिंग का प्रोसेस भी आसान है। अगर ख़ुद हार्वेस्ट करके भी बेचना चाहो तो देख सकते हो हमारे वर्कर कैसे हार्वेस्ट करते हैं, इसी तरह हार्वेस्ट करके भी आप सेल कर सकते हो। अगर मान के चलो हार्वेस्ट नहीं करना है तो आप लोग डायरेक्ट उसको सेल कर सकते हो। खड़ा खड़ा पेड़ भी बिक जाता है। और जो पैकिंग प्रोसेस रहता है दो तीन हज़ार चार हज़ार इसको हम लोग बैग में डाल के कुछ इस तरह से पैक करते हैं। और पैकिंग करने के बाद सीधा रेलवे स्टेशन में लाया जाता है और रेलवे स्टेशन में गाड़ी लोड होता है, पहले टेले में डाल के रेलवे स्टेशन के अंदर लेके जाते। फिर हमारे जो रेलवे स्टेशन के एम्प्लॉयज़ है हमारे पास जो है वो लोग उसको अच्छे से टिक मार्क करके कौन सा माल कहाँ पर जाना है उसका डिटेल सब रेडी करते और रेडी करने के बाद जो भी ट्रेन जहाँ पर भी जाता है उसको चढ़ा के देते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे, आज के लिए उतना ही, अल्लाह हाफिज़।